Hi winners, I hope you all are well. This side Rajeev Anand. Welcome to Crypto Marg YouTube channel, crypto का रास्ता। दोस्तों, इस वीडियो में आप लोगों के साथ डिस्कस करने आया हूं तीन crypto प्रोजेक्ट्स के बारे में, जिनमें से दो crypto प्रोजेक्ट्स जो हैं वो मीम cryptocurrency के हैं और एक प्रॉपर वेल ड्रिवन टोकन है। तो चलिए बात कर लेते हैं 2022 के लिए कौन से तीन टोकन जो हैं जिनका अच्छा खासा एक प्रोजेक्ट भी बताया जा रहा है और इसके साथ साथ कहीं ना कहीं पर बड़ी एक्सचेंज में लिस्टिंग की बात भी चल रही है। इसी लिस्ट के अंदर सबसे पहला कॉइन आता है दोस्तों baby doge coin. आप baby doge coin को अगर आप देखें तो ये आईएनआर में प्राइस है और आईएनआर में डॉट के बाद सिक्स जीरोस और two nine zero nine, two point two nine percent जो है baby doge coin अभी भी 24 घंटे के अकॉर्डिंग जो है वो कहीं ना कहीं पर बढ़ा हुआ दिखाई आप लोगों को दे रहा होगा। ये इंफॉर्मेशन आपको कॉइन मार्केट कैप पर मिल रही है। अब बात कर लेते हैं baby doge coin में ऐसी क्या खासियत है। देखिए दोस्तों, baby doge coin जो है वो भी shiba inu और डोज कॉइन की कम्युनिटी से ही इनहेरिट हुआ हुआ एक नया crypto कॉइन है और आपने baby doge coin की पिछले कुछ दिनों में बहुत अच्छी पंप भी देखी है। इसके पीछे सबसे बड़ा रीजन बताया जा रहा है कि हाल फिलहाल में baby doge coin की लिस्टिंग की बात जो है बिनांस crypto एक्सचेंज के ऊपर चल रही है और अगर baby doge coin आने वाले कुछ ही महीनों में, 3-4 महीनों तक अगर baby doge coin Binance में लिस्ट हो गया तो yes, this will be the biggest news for 2022। ऐसे ही अगर मैं किसी दूसरे प्रोजेक्ट की बात करता हूं तो उस प्रोजेक्ट का नाम है kishu inu. Kishu inu को भी अगर आप देखेंगे तो पिछले 24 घंटे में लगभग 4% से ज्यादा ग्रोथ कर चुका है और आईएनआर प्राइस में भी डॉट के बाद 60164, यानी कि baby doge coin से अभी काफी नीचे है, लेकिन kishu inu भी 2022 का काफी अच्छा प्रोजेक्ट बता रहे हैं। अगर मैं आप लोगों को मीम cryptocurrency के अंदर ट्विटर के ऊपर जो सबसे ज्यादा पॉपुलैरिटी किस तरीके से बढ़ती है ट्विटर के ऊपर, उसके बारे में अगर हम बात कर लें तो आप ट्विटर के ऊपर देख सकते हैं, this is the official profile of baby doge coin, जहां पर 7,38,000 से ज्यादा फॉलोअर बेबी डोजी के हैं। और अगर मैं kishu inu की बात करता हूं, kishu inu को अभी तक ब्लू बैज कम्युनिटी का भी अभी तक, अ, जो है नहीं मिला है ब्लू बैज, और इसके साथ साथ 3,66,000 से ज्यादा कम्युनिटी जो है वो आज की डेट में kishu inu की बनी हुई है। तो शायद मीम cryptocurrency की कल्चर के अंदर इस कम्युनिटी को पॉपुलराइज करना, इस कम्युनिटी से ग्रो करना और इस कम्युनिटी से ही एक पर्टिकुलर crypto कॉइन का आगे बढ़ना ही तय किया जाता है, क्योंकि नंबर ऑफ होल्डर्स आज की डेट में ये डिसाइड करते हैं कि crypto कॉइन का फ्यूचर क्या होने वाला है। तो 2022 में ये दो मीम cryptocurrency kishu inu और baby doge coin की बहुत अच्छी खासी वैल्यू बताई जा रही है। इसके अलावा अगर मैं तीसरे प्रोजेक्ट की बात करूं जो 2022 में काफी अच्छा बताया जा रहा है वो है saitama. और saitama का आप एग्जैक्ट प्राइस अभी देखें तो saitama पिछले 24 घंटे में लगभग 5.5% के आसपास डाउन चल रहा है, लेकिन saitama का भी एक काफी अच्छा एक प्रोजेक्ट बताया जा रहा है और saitama एक प्रॉपर ड्रिवन टोकन है, मतलब एक कहीं ना कहीं पर वैल्यू ड्रिवन टोकन है। saitama का भी अगर आप ऑफिशियल ट्विटर अकाउंट चेक करेंगे तो saitama की भी कम्युनिटी जो है वो लगभग 2,80,000 से ज्यादा मेंबर्स की बन चुकी है। ये एक कम्युनिटी ड्रिवन प्लेटफॉर्म है जहां पर कहीं ना कहीं पर आप लोगों को blockchain education, cryptocurrency education की बात भी की जाती हैं। saitama ने अपने official website के ऊपर भी अपनी पांचों स्टेजेस को प्रॉपर लाइव किया हुआ है और राइट now saitama जो है वो थर्ड स्टेज में है, जहां पर saitama की आज की डेट में तीन लाख से ज्यादा होल्डर बन चुके हैं और काफी स्मॉल एक्सचेंज के ऊपर ऑलरेडी लिस्ट हो चुका है। तो दो हज़ार बाईस में इन तीनों crypto कॉइन का काफी अच्छा स्कोप बताया जा रहा है। तो अगर आप लोग अभी तक इन तीनों crypto कॉइन से दूर हो, just go for it and ज्यादा इन्वेस्ट मत करो, उतना ही इन्वेस्ट करो cryptocurrency मार्केट में जितनी आपकी पॉकेट अलाउ करती है। But never forget to buy these three crypto projects. Thank you so much for watching this video and please do subscribe Crypto Marg YouTube channel. Thank you so much.